नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Manish Shrivastava और रोजाना आपको Indian Express का डेली एनालिसिस मिलता है। पहले ये सेशन आपको सुबह नौ बजे मिलता था, अब आज से कल से हमने इसको स्टार्ट किया है सुबह सात बजे। तो अभी कुछ टाइम के लिए आपको ये सात बजे जो है मिलने वाला है। तो उसी सत्र में हम Indian Express का एनालिसिस करेंगे, UPSC के लिए क्या-क्या महत्वपूर्ण खबरें आई हुई हैं आज के न्यूज़पेपर में उसका भी आकलन करेंगे और अच्छे से इन सारी चीज़ों का समीक्षा करेंगे। तो साथ में आप लोग क्या लेकर बैठेंगे, एक पेन और कॉपी लेकर बैठेंगे, जो भी इंपॉर्टेंट या एक्स्ट्रा पॉइंट्स होंगे उनको साथ में नोट करते हुए चलेंगे। तो जैसा आप लोगों को पता ही है क्लास का टाइमिंग क्यों चेंज करना पड़ा है, क्योंकि पेड क्लासेस सुबह आठ बजे से होती हैं स्टडी I Q पे, तो उसके कारण मेरी क्लासेस हैं अभी आठ बजे से, इसलिए नौ बजे वाला सेशन अभी सात बजे आपको मिल रहा है। तो कुछ टाइम हम इसी को देखेंगे सुबह सात बजे। गुड मॉर्निंग सभी स्टूडेंट को। तो चलिए आज का एनालिसिस शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप लोगों के लिए चलिए तो देखिए आज की तारीख कितनी हो गई, तो आज दो नवंबर है, सुबह सात बजे ये सेशन मिल रहा है। इसकी प्लेलिस्ट भी बनी हुई है अलग से, आप वहां पर भी जाकर उसको आसानी से देख सकते हैं कि रोज़ाना का जो एनालिसिस होता है न्यूज़पेपर का वहाँ पे मिल जाएगा आपको। और साथ में ये भी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि आप लोग जो यहाँ पर कवर कर रहे हैं वो ऐसी चीज़ें हैं कि हम इनको स्टैटोडायनेमिक पार्ट कवर करते हैं, यानी पारंपरिक भाग को भी देखते हैं और साथ साथ जो करंट में न्यूज़ है उसको भी कवर करते हैं। तो उस तरीके से यह है। इसके अलावा आगे बढ़ने से पहले आपके लिए ये दोनों हैंडल्स हैं, ये टेलीग्राम ग्रुप है, इस टेलीग्राम ग्रुप से आपको इसकी पीडीएफ और बाकी जानकारियाँ जो लिंक्स वगैरह होते हैं वो आसानी से यहाँ से मिल जाते हैं। ये मेरी इंस्टा आईडी है, इस पर भी आप जुड़ सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का क्या महत्वपूर्ण जो सबसे पहले आज डेट की बात कर लेते हैं। आज की डेट जो है वो दो नवंबर है। दो नवंबर को आप्रवासी दिवस जो है वो मनाया जाता है। एक आपको यहाँ पे एक फोटो दिख रही होगी आप्रवासी घाट की। ये आप्रवासी घाट जो है इसको कहा जाता है विश्व विरासत स्थल है, यूनेस्को के द्वारा विश्व विरासत स्थल घोषित किए जाते हैं। वैसे ही एक घाट है आप्रवासी घाट। आप्रवासी घाट कब से चर्चाओं में है और अभी क्यों हम इसकी बात कर रहे हैं, क्योंकि दो नवंबर अठारह सौ चौंतीस में ब्रिटेन के द्वारा एटलेस नाम के जहाज से भारतीयों को कहाँ ले जाया जाता था, तो मॉरिशस लेकर जाया जाता था। मॉरिशस एक अगर हम देखें तो हिंद महासागर में एक छोटा सा द्वीप है, आज भी है, और मॉरिशस में आज बहुत बड़ी आबादी भारतीय आबादी है और भारतीय को वहां पर मजदूर के तौर पर लेकर जाया जाता था, कई और भी अधिकारियों को लेकर जाया जाता था। तो जिस स्थान पर लेकर जाया जाता था जहां पर वो उतरते थे उसको आज एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट के तौर पर दिखाया जाता है, दर्शाया जाता है। तो दो नवंबर की डेट काफ़ी खास है। दो नवंबर अठारह सौ चौंतीस से को ये परंपरा प्रारंभ हुई थी और बहुत सारे भारतीय वहां पर पहुंच गए, जिनमें अक्सर 80% लोग बिहार से हुआ करते थे। आज अगर हम बात करें, मॉरिशस में एक भाषा बोली जाती है, वो भोजपुरी है। तो ये आप्रवासी घाट की जो मैं कहानी बता रहा हूँ, 2 नवंबर 1834 को आज के ही दिन एटलेस नाम का जहाज 36 भारतीय मजदूरों को लेकर मॉरिशस पहुंचा था। इसी की याद में वहां 2 नवंबर को आप्रवासी दिवस मनाया जाता है। एक घाट भी है, मैंने आपको बताया, जो कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट कहलाता है, यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। बिल्कुल गिरमिटिया मजदूरों को वहां पर लेकर जाया जाता था, जिसमें 80% आबादी भारत के बिहार से हुआ करती थी। मॉरिशस में अगर हम बात करें तो वहाँ पर आपको गन्ने की खेती अक्सर देखने मिलती है, गन्ना ही वहाँ उगाया जाता है। तो उसका व्यापार करने के लिए ब्रिटिशर्स के पास मजदूर नहीं हुआ करते थे, तो भारत से यहाँ से मजदूर भे, भेजे जाते थे। ठीक है, तो 2 नवंबर की डेट उसलिए खास है। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन है, 4 नवंबर से StudyIQ के बैचेस शाम को 6 बजे शुरू हो रहे हैं। ये अलग अलग माध्यम में अवेलेबल हैं। हिंदी में ये जो बैचेस हैं इनकी अलग अलग वैलिडिटीज़ हैं, उसके अकॉर्डिंगली आप चूज़ कर सकते हैं। मेरा कोड मनीष लाइव है। चलिए आगे बढ़ने से पहले आज का पहला आर्टिकल देख लेते हैं कि पहला आर्टिकल क्या है। तो पहले आर्टिकल को आ, आप गहराई से देखोगे तो इसमें आपको मिलेगा ED attaches rupees 538 crore worth properties linked to Jet and Goyal families। ये क्या मामला है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान से देखते हैं। तो भाई भारत के अंतर्गत जेट एयरलाइंस की बात करें या जेट एयरवेज की बात करें तो ये जेट एयरवेज काफ़ी एक बड़ा मार्केट हुआ करता था। 2019 में ये एकदम फर्श पे आ गया। वैसे बताई जाता है कि जो जेट एयरवेज इंडिया में शुरू हुआ, एक बहुत ही अच्छी एयरलाइंस हुआ करती थी, बहुत अच्छी सेवाएं दिया करती थी लोगों को। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि आज ये अर्श से फर्श तक का सफ़र तय किया गया। अभी ईडी ने इनके ऊपर 538 करोड़ रुपए की का जो इनका बकाया था कैनरा बैंक का, उसको वसूलने के लिए इनकी जो प्रॉपर्टी है, इनकी जो संपत्ति है, उसको कुर्की कर दिया है। उसी से जुड़ा हुआ ये मामला है, जिसमें हम किसकी बात कर रहे हैं, Jet and Goyal family. Jet की बात करें और नरेश गोयल की बात करें तो जेट के ही मालिक थे नरेश गोयल। तो इनको 1 सितंबर से जो है मुंबई की आर्थर जेल में ये गिरफ्तार है। जैसे तिहाड़ जेल दिल्ली में फेमस है, वैसे आर्थर जेल है मुंबई की फेमस। तो ये वहां पर गिरफ्तार हैं। क्यों गिरफ्तार हैं? तो भाई जेट एयरवेज के ही दिवालिया होने की यहाँ पर बातचीत हो रही है। जेट की अगर हम बात करें, उन्नीस सौ तिरानवे में जेट एयरलाइंस शुरू की गई थी नरेश गोयल के द्वारा। उस समय 2 विमान हुआ करते थे और धीरे धीरे इसने विकास किया, लेकिन कुछ ऐसी वजह रही कि ये मार्केट से आउट हो गया और इसमें कॉम्पिटिटर्स की बहुत बड़ी भूमिका रही। भारत में अगर हम बात करें तो भारत के अंतर्गत एक क्षेत्र जो सेवा क्षेत्र के अंतर्गत आएगा। देखो ये जितने भी स्टूडेंट्स खबर देख रहे हैं, है ना, कमेंट में आप पूछते हो कि सर कौन से पेपर से रिलेटेड है, तो जीएस पेपर थ्री से रिलेटेड है। जीएस पेपर का जो थर्ड पार्ट है जिसमें इकोनॉमिक्स वाला रीजन हो जाता है, उससे मैं ये कवर कर रहा हूँ। दोनों को रेफर कर सकते हो। देखो हिंदी माध्यम के लिए तो दोनों न्यूज़पेपर आते नहीं है, अब Indian Express इंग्लिश में आता है तो यहाँ पर हम उसका हिंदी में एनालिसिस करते हैं ताकि आप न्यूज़पेपर समझ पाओ, क्योंकि सबसे बड़ी समस्या UPSC एस्पिरेंट्स के साथ यही होती है कि भाई न्यूज़पेपर पढ़ने के लिए जो हिंदी में न्यूज़पेपर अवेलेबल हैं उनकी न्यूज़ गुणवत्तापूर्ण नहीं होती और इंग्लिश को पढ़ते हैं तो समझने नहीं आता। तो ये मेनली यही प्रयास है कि आपको जो भी कॉन्टेक्स्ट है वो समझने आ पाए, उसका क्या रिलेशंस हो सकता है, कैसे न्यूज़ को कवर किया जाए, उसका एक होलिस्टिक वे में हम यहाँ पर बात करते हैं। तो देखो भारत में जो सेवा क्षेत्र है उसी के अंतर्गत वायु परिवहन भी आता है। अब वायु परिवहन में प्राइवेट सेक्टर, देखो उन्नीस सौ इक्यानवे में बताया जाता है कि हमने अपनी अर्थव्यवस्था को खोला, जिसको एलपीजी कहा जाता है, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। तो भाई उदारीकरण किया गया, हमारी अर्थव्यवस्था को खोला गया और प्राइवेट सेक्टर्स को मौका मिलना चालू हुआ। तो उन्नीस सौ तिरानवे में नरेश गोयल के द्वारा एक एयरलाइन शुरू की गई थी जिसका नाम था जेट एयरवेज। जेट एयरवेज उस समय दो विमान से चालू हुआ, धीरे धीरे इसने विकास करना चालू किया और बहुत बताया जाता है कि भारतीय मार्केट में अपना एक समय पे लोहा मनवा लिया था नरेश गोयल की जेट एयरवेज ने, बहुत अच्छी सर्विसेज देते थे। लेकिन कुछ ऐसे बदलाव हुए कि ये लगातार कर्ज में डूबते चले गए। तो आज इसका ही हम आकलन कर रहे हैं कि भाई ऐसा क्या हुआ इनके साथ कि ये आज ये हालत है कि ईडी ने इनके ऊपर पाँच सौ अड़तीस करोड़ रुपए की जो धन शोधन है, जिसको पीएमएलए, देखो ईडी का काम है इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट या प्रवर्तन निदेशालय, ये अलग अलग कानून के तहत कार्रवाई करती है। तो अभी जो ये काम कर रही है या इन पर जो कार्रवाई की गई है वो किसके तहत की गई है? पीएमएलए के तहत की गई है। इसको कहते हैं prevention of money laundering act, यानी इसको कहा जाता है मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब होता है धन शोधन। अब धन से जुड़ा हुआ मामला है और एक बैंक है इसमें इन्वॉल्व जिसका नाम है कैनरा बैंक। तो कैनरा बैंक इसकी एक पार्टी है जिससे बैंक ने लोन लिया हुआ, मतलब जिसने जेट एयरवेज ने लोन लिया हुआ था उसको चुकाया नहीं है। बिल्कुल, तो prevention of money laundering act जो पीएमएलए कहा जाता है उसके तहत ईडी कार्रवाई कर सकती है। तो ईडी ने इनकी जो संपत्ति है उसको कुर्की कर लिया है, सीज कर दिया है। कितने? पाँच सौ अड़तीस करोड़, क्योंकि कैनरा बैंक को इन्होंने वो पैसा नहीं चुकाया था। अब ये जो बात है ये एयरलाइन से ही जुड़ी हुई है। तो नरेश गोयल जो जेट एयरवेज के मालिक थे, मैंने बताया नाइनटीन नाइंटी थ्री में ये चीज़ चालू हुई थी। तो जेट एयरवेज की पाँच सौ अड़तीस करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी जब्त कर ली गई है। तो प्रवर्तन निदेशालय ने बैंक फ्रॉड के मामले में जेट एयरवेज के फाउंडर नरेश गोयल और पांच अन्य के खिलाफ कार्रवाई की है और ईडी ने इस मामले में पाँच सौ अड़तीस करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी या कुर्की कर दी है। कुर्क की गई संपत्ति में विभिन्न कंपनियों और लोगों के नाम पर सत्रह आवासीय फ्लैट, बंगले और कमर्शियल कैंपस शामिल हैं। और जेट को आठ सौ अड़तीस करोड़ रुपए की क्रेडिट लिमिट और लोन दिए गए थे, जिसमें पाँच सौ अड़तीस करोड़ रुपए बकाया है। और ये जिसमें बैंक इन्वॉल्व है वो है कैनरा बैंक। तो कैनरा बैंक की एक पक्ष है जिसने ईडी का दरवाजा खटखटाया था और ईडी इसी पर पूरी कार्रवाई कर रही है। तो ये अकाउंट उनतीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस में फ्रॉड घोषित कर दिए गए थे, क्योंकि इनसे कोई भी तरह से वापसी नहीं आ रही थी। जेट एयरवेज ने अपने एम्प्लॉयज का भी पच्चीस प्रतिशत वेतन जो है काटना चालू कर दिया था, तो उसके बाद इन पर कार्रवाई की गई थी। अगर हम बात करें तो सीबीआई ने पांच मई को गोयल के मुंबई स्थित ऑफिस सहित सात ठिकानों की तलाशी ली थी और नरेश गोयल, अनीता गोयल और जेट एग्जीक्यूटिव गौरांग शेट्टी के घर पे भी छापे पड़े थे। ये जो एयरलाइन से ही जुड़ा हुआ मामला है, क्योंकि एयरलाइंस जब दिवालिया हुई, जब घाटे में आई, तो ये सारे मामले निकलकर बाहर आ गए। इसके अलावा सीबीआई की एफआईआर के आधार पर ईडी ने उन्नीस जुलाई को मनी लॉन्ड्रिंग का केस दर्ज किया था, जो मैं बता रहा हूं कि जिसके तहत ईडी कार्रवाई कर रही है वो पीएमएलए एक्ट दो हज़ार दो के तहत कर रही है, यानी prevention of money laundering act के तहत ईडी कार्रवाई कर सकती है। तो ईडी ने इन पर उन्नीस जुलाई को मनी लॉन्ड्रिंग का केस दर्ज किया था। तब ईडी ने भी गोयल और उनके साथियों के ठिकानों पर छापेमारी तलाशी की थी और मनी लॉन्ड्रिंग केस में ये एक सितंबर से ईडी ने मुंबई ऑफिस में पूछताछ के बाद उन्हें गिरफ्तार किया। तब से वे न्यायिक हिरासत में है। जो मैंने बताया आर्थर जेल जो है वो आपकी कहाँ आती है, मुंबई में आती है, वहीं पर ये गिरफ्तार है। इससे जुड़ा हुआ मामला है। अगर अगर हम आकलन करें, जैसे मैंने बताया भारत में सेवा क्षेत्र के अंतर्गत आता है एयरलाइंस, यानी हमारे यहाँ अलग अलग क्षेत्र हैं। तो प्राथमिक क्षेत्र में कृषि आ जाता है, द्वितीय क्षेत्र में उद्योग आ जाते हैं, तृतीय क्षेत्र यानी टर्शरी सेक्टर के अंतर्गत सेवा क्षेत्र आता है। सेवा क्षेत्र का मतलब सर्विस सेक्टर आता है और सर्विस सेक्टर के अंतर्गत ही आपकी एयरलाइंस, वायु परिवहन, इन सारी चीजों की बात होती है। तो इसके अंतर्गत अगर हमने अभी हाल ही में एक आकलन किया था, आपने पिछले सेशंस देखे होंगे, तो हमने टाटा की बात की थी कि टाटा ने अभी हाल ही में एयर इंडिया को खरीदा। और एयर इंडिया का जब मैंने आपको इतिहास बताया था, एयर इंडिया शुरुआत टाटा एयरलाइंस के तौर पे ही हुई थी। उन्नीस सौ तिरपन में भारत ने इसका राष्ट्रीयकरण कर दिया था, मतलब सारी प्राइवेट कंपनी को खरीद लिया था और उसमें फिर एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस नाम की दो जो है एयरलाइंस बनी थी। दो हज़ार सात में National Aviation Council of India N A I C L ने इनका क्या किया, तो विलय करा दिया। तब से इंडियन एयरलाइंस और जेट इंडियन एयरलाइंस और एयर इंडिया एक ही बन गए, एयर इंडिया बन गया। तब से वो घाटे में था, फिर सरकार ने उसको बेच दिया। तो आज हम जो एयरलाइंस की स्थिति देख रहे हैं भारत में वो क्या है, वो बहुत ही ज़्यादा विकट है। सेम चीज़ घटना हुई किसके साथ, तो वो नरेश गोयल की कंपनी जेट एयरवेज के साथ। मैं आपको बता रहा हूँ जेट एयरवेज की जो सर्विसेज थी एक समय पे काफ़ी अच्छी थी। इन्होंने सहारा एयरवेज को भी खरीद लिया था, बाद में एहतियात ने भी इनके कई शेयर खरीदे थे, तो इनकी स्थिति काफ़ी अच्छी थी। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि इसके कारण जो एक समय अर्श पे थे वो फर्श पर आ गए।
तो उसका आकलन हमें करना है यहाँ पे और हम करेंगे भी। तो अगर आप यहाँ पर पांच वजह अगर हम पूछें कि किसकी वजह से ये पूरा का पूरा मामला चल रहा है, तो फाइव रीजंस हम देखते हैं यहाँ पे, पांच वजह देखते हैं जिसने जेट एयरवेज को तबाह कर दिया। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो पहली चीज है कि जेट एयरवेज ने 2006 में खस्ता हाल एयर सहारा को 50 करोड़ डॉलर नगद देकर खरीदा था, जो बाद में डूब गई थी। तो पहली गलती इनसे यहां पर हुई। कोई भी एयरलाइंस जो है अगर अपने खर्चे बढ़ाएगी, देखिए इस पर चर्चा करते हैं। देखो पहला पॉइंट जो मैं बता रहा हूं कि इन्होंने पहली जो गलती करी थी वो किसको खरीदा था, एयर सहारा को। तो एयर सहारा खुद एक ऐसी एयरलाइंस थी जो डूब रही थी और इसको 50 करोड़ रुपए इन्होंने नगद लेकर खरीदा था, उस समय बैंक से कोई लोन नहीं लिया था। पहली वजह ये थी। दूसरी अगर हम बात करें तो जेट एयरवेज स्ट्रैटेजिक इन्वेस्टर्स को ढूंढने भी नाकाम रहा। जैसे हर कंपनी निवेशकों को ढूंढती है ताकि अपना कार्य चला सके, तो अपनी जो पूंजी होती है उसको बिना डुबोए इन्वेस्टर से पैसा लेकर जब कंपनी में लगाया जाता है तो उससे उत्थान हो जाता है कई बार, लेकिन जेट एयरवेज ने उस पर ध्यान नहीं दिया, जिससे घाटा बढ़ता गया और एयरलाइंस अपनी बैलेंस शीट भी संभालने में नाकाम रही। तीसरी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज थी जिसको हम भी कई बार, मतलब ये एज अ एस्पिरेंट भी आपको याद रखना है कि जो जेट एयरवेज से गलती हुई, जेट एयरवेज ने इंडिगो, स्पाइस जेट और गो एयर को गंभीरता से नहीं लिया। तो एक गलती हम भी हमारे जीवन में करते हैं कि हमारे जो कॉम्पिटिटर्स हैं, हमारे साथ भी तो कितने लोग पढ़ाई कर रहे हैं, है ना। मैं अगर इसको आपके जीवन से जोड़कर बताऊं तो आप भी तो सारे लोग तैयार कर रहे हैं, लेकिन कई बार हम जो होते हैं हमको लगता है यार कि हमने आज इतना पढ़ लिया है या हमारी जो तैयारी है वो सबसे बेहतर चल रही है, लेकिन आप अपने कॉम्पिटिटर्स को हल्के में नहीं आंक सकते हो। इतने सारे स्टूडेंट्स जब तैयारी करते होंगे तो उनका डेडिकेशन लेवल, कई ऐसे स्टूडेंट होंगे जो कई सालों से तैयारी कर रहे होंगे, आप कुछ नए स्टूडेंट भी जुड़ रहे होंगे। तो हमेशा जो है हमें एक्टिव रहना है हमारी प्रिपरेशन में। हमें किसी को भी, हम जो एग्जाम देने जा रहे हैं वो इतना बड़ा एग्जाम है कि पूरे ऑल इंडिया में अलग अलग स्तर पर लोग इसको करते हैं। तो जो गलती जेट एयरवेज से हुई है वो हमसे नहीं होनी चाहिए, हमें पूरे समय एक्टिव होना है। और ये जो समय है, अभी ये वाला जो समय होता है ना, जब त्योहारों का समय आता है तो सबका जो है ग्राफ नीचे आने लगता है, पढ़ाई का समय कम होने लगता है, कई बार जो है हमारा मन भी नहीं लगता है, हमको लगता है अभी फेस्टिवल्स हैं तो ये तो मनाने की चीज़ है, तो भाई मनाना तो है, लेकिन ऐसा नहीं है कि हमारी पढ़ाई जो है एकदम चौपट करके मनाना है। तो इसका विशेष तौर पर ध्यान रखना है। तो एक कारण अगर हम बात करें तो जो दूसरे प्लेयर्स हैं, जैसे आज इंडिगो प्रॉफिट में है, उसका एक बहुत बड़ा का, कार्य था कि इन्होंने आम कस्टमर्स को खींचा था, और आम कस्टमर्स भारत के अंतर्गत कस्टमर्स को खींचने की सबसे अच्छा तरीका था कि लो फेयर, मतलब कम दाम में टिकट्स बेचने का काम करना पड़ा।
इन्होंने कहा कि हम नहीं बेचेंगे, हम तो जितने दाम पे बेचते हैं हम उतने पे ही बेचेंगे, हम तो बहुत सारी सर्विसेज एक्स्ट्रा देते हैं। तो भाई इन्होंने दिया कुछ साल, लेकिन उसके बाद इन्होंने भी कटौती करना चालू की, क्योंकि जब सैलरी देने के लिए पैसे नहीं थे तो भाई लोगों को सर्विसेज देने के लिए, लंच देने के लिए, जो स्नैक्स देने के लिए जो चीज़ें थी वो धीरे धीरे खत्म हुई। तो एक बहुत बड़ी गलती जो जेट एयरवेज से हुई वो कुछ एयरलाइंस को हल्के में आंकना, चाहे वो स्पाइस जेट हो, गो एयर हो और इंडिगो हो, को गंभीरता से नहीं लिया और इन एयरलाइंस ने सस्ते टिकट का बिजनेस अपने पास खींच लिया। नरेश गोयल ने जिन अधिकारियों को जेट एयरवेज चलाने के लिए नियुक्त किया था उन पर भी कभी भरोसा नहीं किया। तो भाई जिन चीज, ये एक बहुत बड़ी वजह रही कि अगर आप किसी चीज पर बिलीव ही नहीं करोगे, किसी पर विश्वास ही नहीं करोगे, तो आप हमेशा उन पर शक करते रहोगे और शक करते रहोगे तो कभी भी आपका बिजनेस नहीं ग्रो कर पाएगा। या किसी भी चीज में, किसी भी इकोसिस्टम में सबसे मेन चीज होती है ट्रस्ट। आपने अगर किसी चीज को किसी को आगे बढ़ाया है तो उस पर विश्वास तो करना होगा। और एक बहुत बड़ी वजह रही कि इन्होंने हम, हमेशा अपने जो स्टाफ थे, अपने जो अधिकारी थे, उन पर कभी भी कोई भी तरह का ट्रस्ट नहीं जताया। गोयल गलत निवेश कर रहे थे और कंपनी की गिरती आर्थिक हालत को संभालने की बजाय ज्यादा से ज्यादा कर्ज पर निर्भर होते चले गए। बहुत ज्यादा कर्ज ले लिया। अब कर्ज लेने के बाद आज स्थिति है कि ईडी ने संपत्ति तक कुर्क कर दी है। 538 करोड़ रुपए बैंक के तो चुकाने ही पड़ेंगे, नहीं तो पूरी तरह से अभी तो जेल में ही पूरा कार्य चल रहा है। तो जेट एयरवेज जो मैंने आपको बताया कि उन्नीस सौ तिरानवे से प्रारंभ हुआ, उन्नीस सौ तिरानवे के बाद 2006 में इसके आसपास भी कोई एयरलाइंस नहीं हुआ करती थी और फाइनली 2021 में तो ऑपरेशंस ही बंद करने पड़े हर तरीके से। इनके जो पायलट्स थे, इनका जो स्टाफ था वो हड़ताल पर भी आ गया था, आपने देखा हो शायद न्यूज़ पे या पेपर्स पे। हम्म चल रही है घर में काम, सफाई चल रही है, कोई नहीं कोई नहीं, अच्छे से पढ़ते रहो, है ना। बस आप अपन, अपना जो इंटरेस्ट है, अपना जोश नहीं खोना है हमको। Sir, government of India have how much share holders in airlines? Bharat सरकार का एयर इंडिया था जैक्स जिसका प्रश्न है, और भारत सरकार ने वो पूरा टाटा को बेच दिया है। तो अब भारत सरकार के पास उसका कोई भी तरह का प्रबंधन नहीं है। भारत सरकार के पास एक बॉडी आती है जो इन सारी एयरलाइंस को कंट्रोल करती है, जिसका नाम है एएआई, जिसको कहते हैं एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया। तो एएआई का संचालन भारत सरकार के पास है और किसी के पास नहीं है, ठीक है। तो ये जो पूरी की पूरी मैंने केस स्टडी बताई है, ये जेट एयरवेज की बताई है और अभी पीएमएलए के तहत इन पर कार्रवाई हो रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने पर देखते हैं कि भाई Hasina's daughter next WHO regional head. WHO की बात करें क्या है, तो WHO जिसको कहा जाता है विश्व स्वास्थ्य संगठन, तो विश्व स्वास्थ्य संगठन क्या काम करता है? तो ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन विश्व भर में जो स्वास्थ्य के लिए कार्य करने वाली यूएन की, संयुक्त राष्ट्र की एक एजेंसी है। इसको 1948 से ये पूरी तरह से कार्य कर रही है। 1945 में यूएन बना, संयुक्त राष्ट्र संघ बना और संयुक्त राष्ट्र संघ के ही एक अलग अलग बॉडीज में डब्ल्यू एच ओ को बनाया गया 1948 के आसपास। तो ये विश्व स्वास्थ्य संगठन के अलग अलग क्षेत्रीय कार्यालय हैं और इसके छह क्षेत्रीय कार्यालय हैं। इसके कितने रीजनल बॉडीज हैं? तो छह जगह पर पूरे विश्व में इसके कार्यालय हैं। इसका जो एक कार्यालय है जिस पर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, वो है साउथ ईस्ट एशिया का, यानी दक्षिण पूर्वी एशिया का जो रीजनल या क्षेत्रीय कार्यालय है उसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। ऐसे इनके छह कार्यालय हैं विश्व भर में। कहाँ कहाँ है? तो भाई एक जो साउथ ईस्ट एशिया का है उसकी अगर हम बात करें तो साउथ ईस्ट एशिया का आपको देखने मिलेगा नई दिल्ली में है। इसके अलावा अफ्रीका का जो है हरारे में है। अमेरिका जो यूनाइटेड नेशंस या नॉर्थ अमेरिका की बात करें वॉशिंगटन में है। यूरोप की बात करें कोपेनहेगन डेनमार्क में है। ईस्टर्न मेडिटेरियन की बात करें तो अलेक्जेंड्रिया में है। ये मिडिल ईस्ट यानी मध्य जो एशिया का भाग हो जाता है, या फिर हम बोल सकते हैं मेडिटेरियन या भूमध्य सागर के पास वाला जो क्षेत्र है उसमें अलेक्जेंड्रिया है। ये शहर बहुत इंपॉर्टेंट है अलेक्जेंड्रिया। किसी को पता है अलेक्जेंड्रिया के बारे में तो बताओ मुझे। इसके अलावा पश्चिमी प्रशांत क्षेत्र का जो है मनीला में। तो डब्ल्यू एच ओ ने अलग अलग जगहों पर अपने क्षेत्रीय कार्यालय बताए हुए हैं। ठीक है, समझ में आ रही है बात? तो क्षेत्रीय कार्यालय हैं किसके? डब्ल्यू एच ओ के, यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन। विश्व स्वास्थ्य संगठन हेल्थ एडवाइजरी जारी करता है, लोगों की स्वास्थ्य सुविधा के लिए हर तरह के डेटा मुहैया कराता है, मदद मुहैया कराता है। डब्ल्यू एच ओ ने एक बहुत बड़े प्रोग्राम में हमारे भारत में भी मदद करी थी, जो एक बहुत बड़ा सफल कार्यक्रम कहा जाता है और विश्व का सबसे बड़ा हेल्थ प्रोग्राम कहा जाता है, जिसको आपने सुना होगा, जिसको कहते हैं पल्स पोलियो अभियान, भारत में चालू किया गया था और उससे पोलियो का इरेडिकेशन किया गया था। बिल्कुल, W H O World Health Organization formation 7 April 1948, headquarter Geneva Switzerland है। अब यहां पे जो मैं आपको बता रहा हूं अलेक्जेंड्रिया के बारे में नहीं पता है, चलो अलेक्जेंड्रिया बहुत ही शानदार सा शहर है, इस पे आएंगे, पहले इस खबर को समझते हैं फिर उसके बारे में बात करते हैं। तो देखो अभी जो बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना, उनकी जो बेटी है साइमा वजीद, इनकी बात की जा रही है। साइमा वजीद को क्या किया गया है? तो डब्ल्यू एच ओ का रीजनल हेड बनाया गया है, यानी डब्ल्यू एच ओ का जो दक्षिण पूर्व एशिया का जो कार्यालय है वो कहां पर है? तो नई दिल्ली में है। उस नई दिल्ली कार्यालय को अब संभालेंगी कौन? शेख हसीना, यानी बांग्लादेश की प्रधानमंत्री जो थी, या आप बांग्लादेश के ही निर्माता में शेख मुजीबुर रहमान का नाम सुनेंगे। तो शेख मुजीबुर रहमान जिनको बंगबंधु कहा जाता था, उन्हीं की बेटी है शेख हसीना, जिन्होंने जो बांग्लादेश में जो बांग्ला मुक्ति वाहिनी हुआ करती थी, 1971 में आप सुनेंगे कि भारत पाकिस्तान की जंग हुई थी और भारत पाकिस्तान की जंग के बाद जो पूर्वी पाकिस्तान का क्षेत्र था उसको आज़ाद करके बांग्लादेश बना दिया गया था। उसी बांग्लादेश के जो पहले प्रमुख बने थे वो मुजीबुर रहमान बने थे। उस समय भारत और बांग्लादेश के बीच में कई संधियां हुई थी। हमारी प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी उस समय हुआ करती थी और शेख मुजीबुर रहमान वहां के एक बहुत बड़े नेता हुआ करते थे, जिनको बाद में वहां का प्रतिनिधित्व मिला। बाद में सेना का वहां पे जो है तख्ता पलट हुआ था, मुजीबुर रहमान को मार दिया गया था। वैसे पूरी फैमिली को मार दिया गया था अगर हम बात करें शेख मुजीबुर रहमान की, लेकिन उनकी जो छोटी बेटी थी जिनका नाम था शेख हसीना, उस समय वो जर्मनी में रहा करती थी, तब पढ़ रही थी, तो वो उस समय उनकी वो बच गई थी। उसके बाद उन्होंने कई साल भारत में भी पनाह ली और उसके बाद आज जो है वो बांग्लादेश की राजनीति में बहुत सक्रिय हैं, तो वहाँ की प्रमुख बनी हुई हैं। उन्हीं की जो बेटी है साइमा वजीद, उनको अभी क्या बनाया जा रहा है, डब्ल्यू एच ओ का रीजनल हेड बनाया जा रहा है, यानी क्षेत्रीय कार्यालय की वो प्रमुख बन रही हैं। तो आप सोचेंगे कि सर अभी कौन थी, तो अभी जो है भारतीय मूल की क्षेत्रपाल, भारतीय जो है इनका नाम है पूनम खेत्रपाल। तो अभी 2013 से, बस यहां पे मैं बता दे रहा हूं, 2013 से 2023 तक भारत की ही पूनम खेत्रपाल सिंह जो है वो डब्ल्यू एच ओ की रीजनल हेड थी, जो दिल्ली में जिसका मुख्यालय है। मैंने आपको बताया कि पूरे विश्व भर में छह कार्यालय हैं डब्ल्यू एच ओ के, नई दिल्ली में, हरारे में, वॉशिंगटन में, कोपेनहेगन में, डेनमार्क में, अलेक्जेंड्रिया में और मनीला में। ये आपके पूरे के पूरे छह कार्यालय हैं। उसमें डब्ल्यू एच ओ का जो दक्षिण पूर्व एशिया का जो कार्यालय है उस पर डॉक्टर पूनम खेत्रपाल सिंह हुआ करती थी, जो भारत की ही थी, लेकिन अब उनको रिप्लेस करके बांग्लादेश की जो साइमा वजीद हैं वो अब डब्ल्यू एच ओ की रीजनल हेड बन रही हैं। ठीक है, ये बात आपको समझने आ गई होगी। हाँ, वो तो टेड्रोस ही रहेंगे, ये रीजनल हेड की बात कर रहे हैं, ये रीजनल हेड की बात कर रहे हैं, क्षेत्रीय कार्यालय। इन सारे क्षेत्रों, क्षेत्रीय कार्यालयों में एक हेड बनाया जाता है जो उन क्षेत्रों में, उन देशों के आसपास जो हो रही गतिविधियां हैं उनकी जानकारी ली जाती है। जैसे एक आज आर्टिकल आया हुआ है जिसमें डेंगू की बात की गई है कि बिहार में लगातार डेंगू के पेशेंट्स बढ़ रहे हैं। तो अब इस पर क्या होगा कि डब्ल्यू एच ओ संज्ञान लेता है, उन देश में क्या समस्या आ रही है, और वैश्विक स्तर पर कई तरह की एडवाइजरी जारी करता है, कई तरह की मदद मुहैया कराता है, क्योंकि इसमें बहुत सारे देशों से फंड आता है, कई तरह की मेडिसिन का सपोर्ट होता है, रिसर्च का सपोर्ट होता है, साइंटिस्ट का सपोर्ट होता है, वैज्ञानिकों की रिपोर्ट्स होती है। उसके आधार पर ये पूरे विश्व भर में स्वास्थ्य सुविधाओं को और बेहतर करने की दिशा में काम करते हैं।
ठीक है, तो इसीलिए यहां पर जो मैंने आपको बताया कि डब्ल्यू एच ओ का जो रीजनल हेड अभी बनी है वो साइमा वजीद को अब बना दिया गया है। आप डब्ल्यू एच ओ की वेबसाइट पर जाइएगा, डब्ल्यू एच ओ की वेबसाइट पर आपको पूरे जगह पर रीजनल जो कार्यालय हैं उनके बारे में जानकारी मिलेगी। उसी के अंतर्गत अगर आप आज ही वेबसाइट विजिट करो, करोगे तो एक नवंबर से साइमा वजीद को नया हेड बना दिया गया। अब देखो यहाँ पर मैंने एक प्रश्न पूछा था कि अलेक्जेंड्रिया शहर क्यों फेमस है। तो अगर आपने सिकंदर का नाम सुना हो तो सिकंदर, जिसको अलेक्जेंडर भी कहा जाता है, द अलेक्जेंडर ग्रेट, उसके बारे में जब आप पढ़ोगे तो तीन चीजें मिलेंगी। वो एक ऐसा जो है सम्राट हुआ या ऐसा राजा हुआ जो तीन जगहों पर उसकी प्रमुख चीजें रहीं। उसका जो जन्म बताया जाता है मैसेडोनिया में, उसका जन्म मैसेडोनिया में हुआ तो यूरोप में जन्म हुआ था। उसकी मृत्यु जो हुई वो बेबीलोन में हुई थी, यानी इराक के अंतर्गत हुई थी। तो मतलब इराक जो है वो एशिया में आ जाता है। तो जन्म हुआ यूरोप में, उसकी मृत्यु हुई आपकी एशिया में, और उसको जो दफनाया गया था वो अलेक्जेंड्रिया में, यानी मिस्र में, मतलब अफ्रीका में। तो अलेक्जेंडर का ही एक फेमस जो अलेक्जेंड्रिया शहर है, यहीं पर इसकी जो है समाधि है, टोम्ब है। तो तीन जगहों के लिए फेमस है। ठीक है, तो चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल को देखते हैं। जैसा मैंने आपको अभी बताया कि भाई एक रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट के आधार पर बिहार के अंतर्गत, इस रिपोर्ट को देखते हैं, बिहार में why Bihar witnesses are surge in dengue cases and death. बताया जा रहा है कि बिहार में जो डेंगू है, जो कि क्या होता है, एक विषाणु रोग है, मतलब एक वायरल डिजीज है, वायरस से होने वाला ये रोग है। तो ये मच्छर के काटने के द्वारा ये रोग फैलता है। हम्म बिल्कुल है। अब यहां पर इस आर्टिकल को ध्यान से देखो तो बिहार राज्य में क्या बढ़े हैं, तो डेंगू के मरीज लगातार बढ़े हैं, इस आर्टिकल में बताया गया है। और अगर हम इसका आकलन करें तो बिहार है recorded more than fifty fifteen thousand dengue cases, यानी पंद्रह हजार डेंगू के केसेस आए हैं। वैसे इसको आप देखोगे तो दो तरह का प्रोनाउंसिएशन दिया जाता है इसको, कई जगहों पे डेंगी बोला जाता है, कई जगहों पे डेंगू बोला जाता है। तो हिंदी में मोस्टली आप डेंगू देखने मिलेंगे, लेकिन इंग्लिश में इसको डेंगी भी बोलते हैं। तो बिहार के अंदर पंद्रह हजार से ज़्यादा केसेस आए हैं, लगभग इसमें उनसठ डेथ हो चुकी हैं, और ये सबसे ज़्यादा डेंगू के केसेस और डेथ हैं किसी राज्य के अंतर्गत। अब इसकी बात की जाए तो ऐसा क्यों हो रहा है कि बिहार जो है डेंगू से इतना ज़्यादा ग्रसित हो रहा है, तो यहाँ पर जो रिपोर्ट्स आई हैं उन रिपोर्ट का हवाला दिया जाए तो इन रिपोर्ट के आधार पर आपको मिलेगा कि दो इंस्टीट्यूट हैं बिहार में, एक है Indira Gandhi institute of medical science IGIMS, और दूसरा अगर आप देखोगे तो यहाँ पर Patna medical college and hospital, जिसको P M P M C H जो है, यानी Patna medical Patna medical college and hospital जो है, और Indira Gandhi institute of medical science है, इनके द्वारा बताया जा रहा है कि भाई ये इतने ज़्यादा जो पेशेंट्स बढ़ रहे हैं उसकी एक बहुत बड़ी वजह जो है वो मॉनसून का डिले होना है। मतलब मॉनसून जो होता था वो सितंबर तक चला जाता था, लेकिन इस माह अक्टूबर तक भी कई जगहों पर वर्षा हुई है। तो उस वर्षा के कारण जो जल संग्रहण है, उस जल संग्रहण के कारण जो मच्छर होते हैं वो मच्छरों का विकास हो जाता है। वैसे अगर मच्छरों की बात करें तो मच्छर एक ऐसे जीव हैं जो विषम तापी जीवों की श्रेणी में आते हैं। अगर विषम तापियों को अगर आप समझें तो विषम तापी वो जीव होते हैं जो बाहर का जैसा तापमान होता है उस तापमान के साथ अपने आप को ढाल लेते हैं। अगर बाहर का तापमान 50 डिग्री हुआ तो उनका तापमान 50 डिग्री हो जाता है, अगर उनका तापमान बाहर का तापमान 35 डिग्री हुआ तो ये अपना तापमान 35 डिग्री कर लेते हैं। तो अगर यहाँ पे जो भले यहाँ पर जो कहा जा रहा है कि भाई मानसून के डिले होने के कारण लगातार जो वर्षा के क्षेत्र हुए हैं उसके कारण जलमग्न के क्षेत्र बढ़ गए हैं, और जब जलमग्न के क्षेत्र बढ़े हैं तो जल संग्रहण हुआ है, वाटर पूलिंग हुई है और उसके कारण मच्छर पनप जाते हैं। जैसा मैंने आपको बताया, मच्छरों को बताया जाता है कि ये क्या है, आपके विषम तापी की श्रेणी में आते हैं। जैसे हमारे शरीर में क्या होता है, तो हमारे शरीर के अंतर्गत सीधे तौर पर बताया जाता है कि तापमान जो होता है, चाहे कैसी भी स्थिति हो, चाहे बाहर का तापमान 40 डिग्री पहुंच जाए, बाहर का तापमान 15 डिग्री पहुंच जाए, हमारे शरीर का तापमान हमेशा 37 डिग्री बना रहता है। लेकिन मच्छरों की बात करें, वो विषम तापी की श्रेणी में आते हैं। तो मच्छरों का तापमान, जहां बाहर का तापमान अगर 40 डिग्री होगा तो इनका भी तापमान 40 डिग्री होगा। तो जब ठंड का मौसम आने लगता है, यानी शीत ऋतु आने लगती है, तो उसके बाद मच्छर आपको देखने मिलेंगे कि कम हो जाते हैं। उसकी एक बहुत बड़ी वजह क्या है, तो ये विषम तापी हैं। आप बोलेंगे सर इनका तो तापमान विषम तापी है, जैसा बाहर का तापमान है वैसा कर लेते हैं, तो क्यों कम हो जाते हैं? उसकी एक बहुत बड़ी वजह है इनके शरीर में पाए जाने वाले एंजाइम। अगर विषम तापियों के साथ सबसे बड़ी समस्या यही होती है कि ये दो चीजों में चले जाते हैं, एक चीज कहलाती है हाइबरनेशन और एक कहलाती है एस्टिवेशन। हाइबरनेशन का मतलब होता है शीत ऋतु की <clears throat> निष्क्रियता और एस्टिवेशन का मतलब होता है ग्रीष्म ऋतु की निष्क्रियता।
जैसे आपको छिपकलियां भी ठंड के मौसम में नजर नहीं आएंगी, तो छिपकलियां क्या होती हैं, छुप जाती हैं। इसी को हाइबरनेशन की प्रक्रिया कहा जाता है। हाइबरनेशन को ही कहा जाता है शीत ऋतु की निष्क्रियता। अब इनका तापमान क्या है, इन, इन सारे जीवों के साथ तापमान जो है बदलाव होता रहता है। जैसे बाहर का तापमान 40 हुआ तो 40 हो जाएगा, बाहर का तापमान 15 डिग्री हुआ तो 15 डिग्री हो जाएगा। तो यहाँ पर प्रॉब्लम ये होती है कि शरीर का तापमान तो बदल जाता है, लेकिन शरीर में काम करने वाले एंजाइम जो हैं वो धोखा दे देते हैं। तो एंजाइम की अनुपस्थिति के कारण ये अपना जीवन जो है जी नहीं पाते, तो ये अपने आप को छुपा लेते हैं, इसी को निष्क्रियता कह दिया जाता है। तो ठंड का मौसम जो वहां पर डिले हुआ है उसके कारण यहाँ पर ये जो पूरे केसेस हैं वो बढ़ गए हैं। दूसरा, अगर हम आर्टिकल को और ज्यादा गहराई से देखें तो यहाँ बताया गया है कि भाई इस, इस बार जो प्रॉब्लम हो रही है बिहार के अंतर्गत वो ये है कि पहले जो पेशेंट्स हुआ करते थे उनको 6 से 8 घंटे में बुखार आया करता था या कई तरह के सिम्टम्स नजर आते थे। तो यहाँ पर बार बार 2 से 3 घंटों में उनको जो फीवर की समस्या है वो बढ़ती जा रही है। इसके अलावा जो आपके शरीर में एक चीज होती है जिसको कहते हैं प्लेटलेट्स, डेंगू के अंतर्गत प्लेटलेट्स सुना होगा आपने, कम हो जाते हैं। जैसे हमारा रक्त जो है, इस रक्त की संरचना में 4 महत्वपूर्ण चीजें बताई जाती हैं। पहला है लाल रक्त कणिका, दूसरा होता है श्वेत रक्त कणिका, तीसरा प्लेटलेट होता है, चौथा प्लाज्मा होता है। तो आपका जो प्लेटलेट की संख्या बताई जाती है वो लगभग 1.5 लाख से लेकर 4.5 लाख तक शरीर में होनी चाहिए। एक स्वस्थ व्यक्ति के प्लेटलेटों की संख्या इसके बीच में होनी चाहिए, 1.5 लाख से लेकर 4.5 लाख तक। लेकिन जो डेंगू होता है उसमें ये काउंट 15,000 तक आ जाता है, और तो यहाँ पर ये माइक्रोलीटर में इसको नापा जाता है, तो उससे समस्या होती है। सर प्लीज सर, हाँ देखो, इसमें अगर आप देखोगे ना तो आपके शरीर में अधिकतर मात्रा में 55% से ज्यादा आरबी प्लाज्मा मिलता है। ठीक है, मैं यहां पे बता दे रहा हूं, आपके शरीर में जो प्लाज्मा है इस प्लाज्मा का प्रतिशत 55% है। इसके अलावा आरबीसी के आसपास बात करें, लाल रक्त कणिकाओं की बात करें, ये 44% होता है। और डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट की बात करें तो ये शरीर में 1% पाया जाता है, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट दोनों मिलाकर। तो हमारे शरीर के अंतर्गत ये भी जो होता है वो लगभग 1.5 लाख से 4.5 लाख के आसपास होता है। तो यहाँ पर जो सीजन बदलाव हुआ है इसमें 15,000 से 25,000 के बीच में आ, सीधे तौर पर लोगों के अंतर्गत क्या हो जा रहा है, तो प्लेटलेट का काउंट कम हो जा रहा है।
हाँ, कई तरह की थेरेपी इसमें दी जाती है, कई तरह की चीज़ें खाने के लिए भी कही जाती हैं। तो यहाँ पर जो डेंगू के केसेस हैं उसमें एक बहुत बड़ा वजह जो है वो मच्छर होते हैं, मॉस्किटोज होते हैं, क्योंकि मॉस्किटोज को, मच्छरों को एक कैरियर के तौर पर बताया जाता है कि वो वेक्टर डिजीजेस करते हैं, उनमें खुद रोग नहीं होता है, कहीं से लेते हैं और कहीं तक पहुंचा देते हैं। तो बेसिकली डेंगू के जो केसेस कहाँ बढ़ रहे हैं, तो इस पर जो है डब्ल्यू एच ओ ने भी संज्ञान लिया है, वहाँ के जो मेडिकल इंस्टीट्यूट्स हैं उन्होंने भी लोगों को चेताया है कि लगातार जो है ये खब चीज़ें बढ़ रही हैं, तो लोग जो है घर में कहीं पर भी जो जमा हुआ पानी होता है, जल संग्रहण होता है, वो एक बहुत बड़ी समस्या को बढ़ा देता है। ठीक है, उसके लिए ये पूरी तरह से काम कर रहा है। तो इसमें प्लेटलेट का काउंट्स रहता है, तो ये सबसे ज़्यादा अभी बिहार में इस, इस केसेस की जो मात्रा है वो बड़ी है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे एक और थोड़ी सी खबर निराशजनक रही है कि भाई पंजाब राज्य के अंतर्गत, पंजाब राज्य में अभी तक अगर हम देख रहे थे तो जो पराली जलाई जाती है ये सबसे कम जलाई गई थी इस वर्ष। और पराली जिसको स्टबल बर्निंग भी कहते हो आप, कि अभी जो है धान की फसल काटी जाती है सितंबर अक्टूबर में पंजाब के अंतर्गत, और फिर अब जो है रबी की फसल, ये तो खरीफ की फसल होती है, तो खरीफ की फसल को काट दिया जाता है और फिर रबी की फसल को बोया जाता है। तो उससे पहले खेत को साफ करने के लिए ये क्या करते हैं, पराली को हटाते हैं। तो इस साल सबसे कम जो है केसेस पंजाब से आए रहे थे, लेकिन एक नवंबर के दिन ये जो नोट किया गया, एक नवंबर को 1921 जगहों पर पराली जलाई गई है, यानी ये आंकड़ा 2000 के पास पहुंच गया है पहली बार पंजाब में इस वर्ष के अंतर्गत। अगर हम 25 अक्टूबर की बात करें तो 25 अक्टूबर को यही काउंट तीन सौ अंठानवे था, 26 को पाँच सौ नवासी हुआ, 27 को 766 हुआ, 28 अक्टूबर को 127 था। तो इस साल माना जा रहा था कि भाई पंजाब जो है वो पराली जो जलाई जा रही है उसमें काफ़ी अच्छा कार्य कर रहा है, वहाँ की सरकार ने भी कई कदम उठाए थे, लेकिन एकदम से जो अभी त्योहारों का समय शुरू हुआ है उसमें लगातार जो है पंजाब के अंतर्गत पराली के जो केसेस हैं वो बढ़ने लगे। अगर इस आर्टिकल को आप पढ़ोगे तो उसमें दिया हुआ है at nearly 2000 farm fires in Punjab highest in a day, bad air continues in Delhi. अब इसका अगर सबसे बड़ा जो नुकसान होता है वो आपका दिल्ली एनसीआर क्षेत्र में होता है। अब दिल्ली को अगर आप देखोगे तो इस तरफ हरियाणा मिल जाता है, यहां पे आप देखोगे तो राजस्थान आ जाता है, इस तरफ वाला जो भाग देखोगे तो उत्तर प्रदेश आ जाता है और इसी हरियाणा से लगा हुआ है पंजाब। तो पंजाब और हरियाणा यहां पे जब भी पराली जलाती जलाई जाती है, इसका असर दिल्ली के क्षेत्र पे काफी अधिक होता है। तो अभी लगभग तीन चार दिनों से लगातार जो है, वैसे तो मैंने आपको कल भी एक आर्टिकल बताया था कि ए क्यू आई लेवल जो है, जिसको वायु गुणवत्ता सूचकांक कहा जाता है, एयर क्वालिटी इंडेक्स कहा जाता है, एयर क्वालिटी इंडेक्स में लगातार गिरावट होती जा रही है और ये स्तर तीन सौ से ऊपर पहुंच चुका है। किस क्षेत्र में? दिल्ली एनसीआर क्षेत्र में। और इसकी बहुत बड़ी वजह जो है वो लगातार जो पराली की समस्या है, उनतीस अक्टूबर को एक हज़ार अड़सठ केस पंजाब के अंतर्गत नोट किए गए, एक हज़ार तीस केसेस तीस अक्टूबर को है, तेरह सौ नवासी केसेस इकतीस अक्टूबर को, और दो हज़ार का जो आंकड़ा था कि पंजाब इस बार काफ़ी अच्छा कर रहा है, वो फिर से धूल में मिलता हुआ नजर आ रहा है, जिसके कारण हम वही बात करेंगे कि ए क्यू I air quality index, वायु गुणवत्ता सूचकांक, ये जो है लगातार खराब हो रहा है। इसको मैंने आपको पहले भी बताया है, अगर ये शून्य से पचास तक रहता है तो अच्छी स्थिति होती है, इक्यावन से सौ में स्थिति तो भी बेहतर है, बहुत अच्छी नहीं होती है लेकिन एवरेज रहता है। सौ से दो सौ के बीच में मध्यस्थ अवस्था होती है, जैसे ये दो सौ एक से ऊपर जाता है स्थिति खराब होना चालू हो जाती है, दो सौ से तीन सौ। अब यहाँ पर दिल्ली में इसका स्तर तीन सौ से ज्यादा हो गया है, तो ये और ज्यादा खतरनाक की श्रेणी में जा चुका है। हाँ, तो रबी की बुवाई के लिए विशेष तौर पर ये चीजें होती हैं। एयर क्वालिटी इंडेक्स मैंने आपको कई बार बता दिया है किन आठ चीजों के लिए होता है, ये आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे बताएंगे कि एयर क्वालिटी इंडेक्स किन आठ चीजों के आधार पर निकाला जाता है। जल्दी से कमेंट सेक्शन में मुझे लिखकर बताओ। तो अब यहां पर अगर हम बात करें कि भाई इस समस्या का क्या निजात है, हर साल ये समस्या आती है, हर साल ये फिर वायु गुणवत्ता को खत्म करती है। और इसके साथ यहाँ पर कई तरह के जो ग्रैप है, जो दिल्ली के अंतर्गत एक प्रोग्राम चलाया जाता है जिसका नाम है GRAP, graded response action plan, इसके अलग अलग चरणों को यहाँ पर लागू कर दिया जाता है और ग्रैप के ही अलग अलग चरण अब जो है दिल्ली एनसीआर क्षेत्र में लागू कर दिए गए हैं। किसी भी तरह से बी एस फोर जो वाहन हुआ करते थे, बी एस फोर वाहन का मतलब है जिनसे कार्बन मोनोऑक्साइड निकलता है, उन कार्बन मोनोऑक्साइड निकलने वाले वाहनों को बैन कर दिया गया है जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट के तौर पर है। बी एस सिक्स वाहनों को अलाउड किया जा रहा है और बी एस सिक्स वाहन जो होते हैं, मैंने आपको उसमें भी बताया था, इसके अंतर्गत लगा होता है कैटेलिटिक कन्वर्टर। ये कैटेलिटिक कन्वर्टर कार्बन मोनोऑक्साइड को कार्बन डाइऑक्साइड में तब्दील करता है।
सर इस पर गवर्नमेंट की क्या एक्शन होती है? देखो गवर्नमेंट इस पर जो है कई तरह के कार्यक्रम जैसे पंजाब सरकार ने चलाए हुए हैं, जिसमें पराली को बिनने के लिए, पराली को आप वहाँ की सरकार को दोगे तो उनके द्वारा जो है राशि भी दी जा रही है, लेकिन किसानों को वो इतना लुभा नहीं रहा है। उनको लग रहा है कि भाई जो काम हमारा एक माचिस की तिल्ली से हो सकता है, क्यों इतनी मेहनत की जाए, क्यों इतना जो है पैसे के लिए मजदूर लगाए जाए, तो वो सीधे उस चीज़ को जला दे रहे हैं। P M two point five, P M ten, S O X, N O X, O three, N S three, carbon monoxide, lead, very good. तो ये आठ जो हैं आपके वायु गुणवत्ता सूचकांक के अंतर्गत ये आठ पैरामीटर्स पे नापा जाता है। तो अब ये जो केसेस हैं इसने चिंता यहाँ पर और बढ़ाई है। अब जो ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान है उसको और ज़्यादा सक्रिय किया जाएगा। बाकी सुप्रीम कोर्ट ने भी संज्ञान लिया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने पर GST revenue surges 13% in October, second highest since its roll out in 2017। देखिए भारत में जीएसटी की बात करें तो इसको गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स कहा जाता है। 1 जुलाई 2018 से हमने जीएसटी दिवस भी मनाना चालू कर दिया था। 2017 में अरुण जेटली हमारे वित्त मंत्री हुआ करते थे, तब इसको लाया गया था। भारत का 101वां संविधान संशोधन करके 101 अमेंडमेंट एक्ट जिसको कहा जाता है, संविधान संशोधन किया गया था। और संविधान संशोधन के बाद भारत में वन टैक्स वन नेशन की थ्योरी को लाया गया कि भाई दो प्रकार के कर वसूले जाते हैं टैक्स, एक होता है प्रत्यक्ष कर, एक होता है अप्रत्यक्ष कर। तो प्रत्यक्ष कर वो होता है जो व्यक्ति, जैसे इनकम टैक्स है, आयकर है, तो जो व्यक्ति कमा रहा है उसको ही देना होता है। अप्रत्यक्ष कर जो होता है कि भाई जो जिसका वो प्रोडक्ट होता है उसको ना देते हुए आखिरी कंज्यूमर को देना होता है, उपभोक्ता को देना होता है। जैसे मान लिया जाए कि आपने दस रुपए का कोई बिस्किट खरीदा, अब इस दस रुपए के बिस्किट पर मान लिया जाए दो रुपए टैक्स है, तो ये दस रुपए टैक्स देना किसको चाहिए था? तो जिस कंपनी ने, जैसे मान लो पार्ले नाम की कंपनी ने ये बिस्किट बनाया हुआ है, तो पार्ले को ये दो रुपए देने होते थे, लेकिन उसने क्या किया, आठ रुपए उसका प्राइस था, उसमें दो रुपए बढ़ाकर वो दस रुपए में बेच रहा है। तो आम जनता जो है वो उसको दस रुपए में जब खरीद रही है तो दो रुपए टैक्स दे दे रही है। इसी को अप्रत्यक्ष कर कहा जाता है, इनडायरेक्ट टैक्स कहा जाता है। तो भारत में पहले इनडायरेक्ट टैक्स के अंतर्गत अलग-अलग तरह के रिजीम हुआ करते थे। आपको वैट देना होता था, value added tax, service tax देना होता था, एक्साइज देना होता था, इसी में कस्टम होता था, सीमा शुल्क होता था, मैन्युफैक्चरिंग यानी उत्पाद शुल्क हुआ करता था। तो इन सारों को हटाकर हमने एक टैक्स ला दिया था 2017 में, और 2017 के, के बाद भारत में जीएसटी आ गया, जिसको भारत के संविधान में भी बदलाव किया गया, 101वां संविधान संशोधन किया गया था। अब ये इसके बाद भारत एक ऐसा देश बना जिसने जीएसटी लागू किया। वैसे फ्रांस को याद रखना, फ्रांस पहला देश था दुनिया में जिसने जीएसटी को लागू किया था। 140 से ज्यादा देशों में अप्रत्यक्ष कर को वसूलने के लिए एक ही तरह की जो टैक्स प्रणाली है जिसमें अलग-अलग चरणों पर टैक्स ना लेते हुए एक ही तरह का टैक्स लिया जाता है, उसकी बात की जाती है। <coughs> एन एस थ्री अमोनिया है, डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट टैक्स। हाँ, जीएसटी एक सौ एकवें संविधान संशोधन से आया था। अब यहाँ पे जो खबर है इस पे आ जाते हैं, समझ गए कि जीएसटी क्या है, अप्रत्यक्ष कर में जो लिया जाता है वो जीएसटी दिया जाता है। अब जीएसटी के भी अलग-अलग चरण हैं, जीएसटी को भी चार तरीके से बांटा गया है। एक आपने कई बार बिल देखा होगा तो उस पर देखने मिलेगा, तो इसमें क्या होता है, चार तरह के जीएसटी वसूले जाते हैं। एक होता है सीजीएसटी, एक होता है एसजीएसटी, एक होता है आईजीएसटी और एक होता है यूजीएसटी। अब ये कितने जीएसटी हैं? तो चार हैं। सीजीएसटी का मतलब सेंट्रल जीएसटी, जो केंद्र सरकार वसूले वो सेंट्रल जीएसटी, जो राज्य सरकार वसूले वो आपका स्टेट जीएसटी। एसजीएसटी का मतलब वो स्टेट से जुड़ा हुआ है। इसके अलावा आईजीएसटी की बात करें तो उसको इंटीग्रेटेड जीएसटी कहा जाता है। अब मान लिया जाए कई बार क्या होता है, केंद्र और राज्य मिलकर वसूलते हैं तो उसको इंटीग्रेटेड कहा जा, जाता है, दोनों मिलकर कर रहे हैं। और यूजीएसटी का मतलब है जैसे आप अंडमान निकोबार गए और वहां पर कोई टैक्स वसूला जा रहा है, वहां की जो दर है वो यू यूजीएसटी का मतलब यूनियन टेरिटरी, केंद्र शासित प्रदेश के अनुसार जो वसूला गया होता है उस पर होता है। सर जीएसटी से स्टेट्स पर क्या इंपैक्ट आता है? जीएसटी से स्टेट्स की कमाई होती है भाई, स्टेट जब उस पर लगा रहा होता है तो किसी भी सरकार के लिए जो उनकी कमाई का जरिया है, इतनी योजनाएं जो सरकारें चलाती हैं, बहुत सारी स्कीम्स चलाती हैं, बहुत सारी सब्सिडी देती हैं, कहां से आता है पैसा? टैक्स से आता है। तो ये सरकारों की आय है, ये लोगों की आय नहीं है, लोगों की आय से कटता है, लोग अपने तरफ से भरते हैं तो सरकार की वही आय बन जाती है। ठीक है, चलो अब यहां पर आ जाओ। इस आर्टिकल में क्या बताया गया है, GST revenue surges 13% in October, second highest since its roll out in 2017। यानी बताया जा रहा है कि जब से जीएसटी आया है 2017 1 जुलाई से भारत में जीएसटी आ गया था, है ना। अरुण जेटली जी का नाम इससे जुड़ा हुआ है क्योंकि वही इसको लेकर आए थे। वैसे बहुत सारे लोग इसमें इन्वॉल्व रहे। अटल बिहारी वाजपेयी सरकार ने भी काफी प्रयास किया था। असीम दास गुप्ता का नाम आप सुनेंगे तो वो उनकी एक कमेटी बनाई गई थी, उनसे कई रिकमेंडेशन लिए गए थे कि भारत में कैसे अप्रत्यक्ष कर का सुधार हो। तो 1 जुलाई 2017 से जीएसटी भारत में आया और जीएसटी 2017 में जब आया था तब सबसे ज्यादा इसका रेवेन्यू, राजस्व जो सरकार को आया था वो वसूला गया था। अब जो देखा जा रहा है वो बताया जा रहा है कि जीएसटी रेवेन्यू सर्जेस 13%, यानी इसमें जो बढ़ोतरी हुई है वो 13% हुई है अक्टूबर महीने में। तो अक्टूबर महीने में जो सरकार को जीएसटी मिला या सरकार की आय हुई वो सेकेंड हाईएस्ट है since it roll out in 2017। यानी अभी तक जितने बार जीएसटी वसूला गया है अलग-अलग महीनों में, तो 2017 के बाद सरकार के पास सबसे ज्यादा जीएसटी से जो पैसा आया वो अक्टूबर 2023 के अंतर्गत वसूला गया और इसकी जो मात्रा है वो 13% तक बढ़ गई है। तो ग्रॉस Goods and services tax collected surge 13.4% year on year in October for sales in September to 1.72 lakh crore, यानी 1.72 लाख करोड़ का जो इनको राजस्व प्राप्त हुआ है। और ये since the July 2017 roll out the indirect tax regime. तो ये जो आ, वसूला गया था अभी तक 2017 में, तो उस समय जो राशि हुआ करती थी वो 1.66 लाख करोड़ प्रति मंथ थी, जो बढ़कर अभी 13% से ज्यादा हो गई। तो पहली बार, मतलब 2017 के बाद पहली बार ऐसा किया गया है। हाँ, स्टेट फाइनेंस बंगाल से थे, उनसे काफी सलाह ली गई थी, उसके बाद किया गया था। वैट की जगह पर लाया गया था। वैट भी था, एक्साइज भी थी, कस्टम भी था। जैसे कोई उत्पाद निकलता था, जैसे मान लिया जाए कोई फैक्ट्री है, उस फैक्ट्री में कोई उत्पाद बना, जैसे बिस्किट ही बना, तो उसके बिस्किट के बनने पर उस पर लगा दिया जाएगा एक्साइज ड्यूटी। एक्साइज ड्यूटी का मतलब होता है उत्पाद शुल्क। तो भाई इस पर जैसे ही इसको बनाया गया तो बनने पर ही सरकार पहले लगाती थी एक्साइज ड्यूटी, उत्पाद शुल्क, कि उत्पादन हुआ है तो उत्पादन पर टैक्स दो। फिर अगर मान लिया जाए ये एक राज्य से दूसरे राज्य पे जा रहा है तो सरकार फिर से वसूलती थी, इसको कहते थे कस्टम ड्यूटी, सीमा शुल्क, कि सीमा बदल रही है तो फिर से टैक्स दो। जब वो फाइनली कस्टमर के पास जाता था तो कस्टमर उसको खरीदता था तो उस पर service tax, VAT, value added tax सरकार फिर से लेती थी। तो ऐसे अलग अलग चरणों पर टैक्स लेकर जो दाम होता था वो काफी ज्यादा बढ़ जाता था। तो कहा गया कि भाई सिर्फ एक वस्तु पर सिर्फ एक ही बार टैक्स लगाया जाए, तो वो सिर्फ एक बार जो टैक्स लगाने की प्रक्रिया है वो है जीएसटी, जो आपकी 1 जुलाई 2017 से चालू हुई। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं आगे एक प्रश्न की तरफ। हाल ही में जिरकोन खबरों में था और जिरकोन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है। देखिए जिरकॉन की बात करें तो जिरकॉन जो है, जो चंद्रमा से जो अलग अलग समूह के वस्तुएं मिली हैं उसमें जिरकॉन भी मिला है और जिरकॉन को बताया जाता है ये सबसे पुराना तत्व है जो पृथ्वी पर भी पाया जाता है और चंद्रमा पर भी पाया जाता है, जिसके कारण हम देख सकते हैं कि कैसे अलग अलग युगों में जिरकॉन में क्या परिवर्तन हुए। तो एवोल्यूशन को समझने के लिए कैसे उत्पत्ति हुई है, कैसे बदलाव हुए हैं, उसको समझने के लिए बात की गई है। Indian Express का ये आर्टिकल है जिसमें जिरकॉन के बारे में खबर आई हुई थी, वहीं से ये प्रश्न मैंने बनाया, अभी चर्चाओं में है। तो हाल ही में जिरकॉन खबरों में था, जिरकॉन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है। देखिए कुछ इस तरीके का पदार्थ जिरकॉन देख, देखने मिलता है। तो अगर हम जिरकॉन की बात करें तो ये पृथ्वी पर मौजूद सबसे पुराना ज्ञात खनिज है और भूवैज्ञानिकों का कहना है कि इससे हमारे ग्रह और जीवन के निर्माण में महत्वपूर्ण जानकारी है। ये केवल पृथ्वी की पपड़ी में पाया जाता है, तो बिल्कुल गलत है ये, क्योंकि ये चंद्रमा की सतह पर भी मिला है। ये नरम, रासायनिक रूप से अस्थिर और अपक्षय के प्रति अत्यधिक संवेदनशील है। बिल्कुल नरम नहीं है ये, हीरे का भी यानी डायमंड का भी एक ऑल्टरनेटिव बताया जाता है, तो बिल्कुल नरम नहीं है। रासायनिक रूप से स्थिर है, क्योंकि स्थिर नहीं होगा तो इतने सालों तक कैसे रह पाएगा। और अपक्षय के प्रति अत्यधिक संवेदनशील है, ऐसा नहीं है। सिंथेटिक जिक्रॉन प्रयोगशालाओं में नहीं बनाए जा सकते, ऐसा भी नहीं है। इसका जो सिंथेटिक है यानी कृत्रिम तौर पर इसको बना भी लिया गया है।
और इसके जो लेबोरेटरी सैंपल हैं वो भी अवेलेबल हैं। तो ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। लेकिन मैंने आपको बताया ये पृथ्वी पर मौजूद सबसे पुराना ज्ञात खनिज है और चंद्रमा की सतह पर भी मिला है। इसलिए जो भूवैज्ञानिक हैं, जियोलॉजिस्ट हैं, उनका कहना है कि इससे हमारे ग्रह और जीवन के निर्माण के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी मिल सकती है। किसके बारे में? तो जिरकॉन के बारे में हम यहाँ चर्चा कर रहे हैं। इसके बाद आज का जो प्रश्न है कि अफ्रीकी महाद्वीप में पिछले कुछ वर्षों में तख्ता पलट में उल्लेखनीय वृद्धि देखी गई है, कि वहां पे कू हो जाता है। कू का मतलब तख्ता पलट। ये जो तख्ता पलट है इसके संदर्भ में अफ्रीकी महाद्वीप में निम्नलिखित देशों पर विचार करें जो हाल ही में सैन्य तख्ता पलट के बाद वैश्विक सुर्खियों में आए हैं। Mali, Sudan, Tanzania, Guinea, Niger. उपरोक्त में से कितने देश पश्चिमी अफ्रीका के हैं? केवल दो, केवल तीन, केवल चार या पांचों? आपको ये बताना है। ये प्रश्न ध्यान से समझो। यहां मैंने जो प्रश्न दिया है कि अफ्रीकी महाद्वीप में कुछ वर्षों में तख्ता पलट की उल्लेखनीय घटना हुई है, इसमें आपको यह बताना है कि अफ्रीकी महाद्वीप के कौन से ऐसे देश हैं जो सैन्य तख्ता पलट के बाद चर्चाओं में आए और ये कितने देश हैं जो पश्चिमी अफ्रीका के हैं। तो इसको अच्छे से मैप पर देखना और फिर प्रयास करना Mali, Sudan, Tanzania, Guinea, Niger में से कौन है। ठीक है, तो बहुत अच्छे से इसको देखेंगे और आंसर सारे के सारे लोग करेंगे कमेंट्स में, भले आंसर आपको गलत हो तो हम उसको कल डिस्कस करके सही कर लेंगे। इसके अलावा हिंदी माध्यम के लिए जो स्टूडेंट्स प्रिपेयर कर रहे हैं, GS फाउंडेशन बैच हिंदी माध्यम में आ रहा है, 4 नवंबर से आप इसको एनरोल कर सकते हैं। इसमें अलग अलग वैलिडिटीज़ हैं, ईयर वाइज आप इसको अपने हिसाब से एनरोल कर सकते हैं। कोड मेरा मनीष लाइव है, ऐप या वेबसाइट पर जाकर इसको आप एनरोल कर लेंगे। इसके अलावा ये मेरी टेलीग्राम आईडी है, यहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगी और ये इंस्टा आईडी है, इसको स्कैन करेंगे तो इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं, क्वेश्चंस आप लोग पूछ सकते हैं। ठीक है, तो इसको आप देख लेंगे। और भी कोई तरह की प्रॉब्लम्स आती है तो ये टेलीग्राम आईडी है, ये मेल आईडी है, इस पर आप मेल कर सकते हैं, इंस्टा आईडी पर भी जुड़ सकते हैं। तो चलिए आज का सेशन फिर यहीं पर हम विराम देंगे। आप लोगों को पता ही है कुछ समय के लिए अभी ये जो प्रोग्राम है आपको सुबह सेवन ए एम मिल रहा है, तो 7 बजे की क्लास कल भी रहेगी और ये जब टाइम इसके चेंज होंगे तो मैं आपको पहले ही इन्फॉर्म करूंगा। तो अभी कुछ समय के लिए जब तक मेरी पेड क्लासेस चल रही हैं, अभी 8 बजे से पेड क्लासेस हैं, तो इसलिए ये जो सेशन है अभी इसका टाइम चेंज किया गया है। तो आप लोग उस हिसाब से कॉपरेट कर रहे हैं, सारे स्टूडेंट सुबह भी आ जा रहे हो, तो बहुत ही अच्छी बात है। चलिए, तो बहुत अच्छे से आप लोगों को समझने आ रहा है, तो ये तो बहुत ही हर्ष की बात है। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में। Thank you very much for watching this, have a great day.